स्टार्ट। आधुनिक युग की सोच के अनुरूप यह विश्वविद्यालय महिलाओं के सशक्तिकरण का उदाहरण प्रस्तुत कर रहा है। मुझे यह जानकर प्रसन्नता हुई है कि यहाँ शिक्षा प्राप्त कर रहे विद्यार्थियों में लगभग पचपन प्रतिशत संख्या बेटियों की है। यह सुखद संयोग है कि आज के कुल इक्कीस पदक विजेताओं में से तेरह बेटियां हैं। यह आपके विश्वविद्यालय की बहुत बड़ी उपलब्धि है। इसमें हमारे समाज में हो रहे परिवर्तन की झलक एवं नए भारत की तस्वीर दिखाई देती है। इसी महीने सात फरवरी को मैंने बेंगलुरु में स्थित Rajiv Gandhi University of Health Sciences के दीक्षांत समारोह में विद्यार्थियों को संबोधित किया था। आप सब भी यह जानकर आनंदित होंगे कि वहां एक सौ ग्यारह स्वर्ण पदक विजेताओं में से सत्तासी यानी लगभग अस्सी प्रतिशत बेटियां थी। मुझे यह देखकर बहुत प्रसन्नता होती है कि हमारी बेटियां अनेक क्षेत्रों में नए नए कीर्तिमान स्थापित कर रही है। आपके इस नए विश्वविद्यालय के लिए यह विशेष गर्व की बात है कि यहाँ की एक बेटी को हार्वर्ड मेडिकल स्कूल में अध्ययन करने के लिए पोस्ट फेलोशिप प्रदान की गई है। पैरा। आपके सबके साथ यह जानकारी साझा करते हुए मुझे प्रसन्नता हो रही है कि इस विद्यालय के भवन तथा स्थायी परिसर के निर्माण हेतु केंद्र सरकार द्वारा लगभग सात सौ तिरालीस करोड़ रुपए की राशि अनुमोदित कर दी गई है। योजना के अनुसार भविष्य में यह विश्वविद्यालय वडोदरा स्थित परिसर से संचालित होगा, परंतु किसी भी विश्वविद्यालय की असली पहचान उसके भवन तथा परिसर से नहीं, बल्कि विद्यार्थियों की प्रतिभा और शिक्षकों के समर्पण से होती है। आप सबके आचरण और उपलब्धियों के आधार पर ही गुजरात केंद्रीय विश्वविद्यालय की छवि निर्मित होगी। मुझे विश्वास है कि आप सब अपने प्रयासों द्वारा अपने नए इस विश्वविद्यालय की प्रतिष्ठा को ठोस आधार प्रदान करते हुए नए कीर्तिमान स्थापित करेंगे। पैरा। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत हमारे देश को नॉलेज सुपर पावर बनाने के उद्देश्य से भारतीय मूल्यों पर आधारित आधुनिक ज्ञान विज्ञान की शिक्षा को प्रोत्साहित करने के प्रयास किए जा रहे हैं। इस देशव्यापी प्रयासों को केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी का उत्साहपूर्ण दिशा निर्देश प्राप्त हो रहा है। बदलते विश्व में अपने दायित्वों के प्रति विद्यार्थियों में जागरूकता उत्पन्न करना भी नई शिक्षा प्रणाली का एक प्रमुख उद्देश्य है। शिक्षण संस्थाओं द्वारा यह प्रयास किया जाना है कि हमारे विद्यार्थी आधुनिक विश्व समुदाय के समर्थ नागरिक बने। उच्च शिक्षण संस्थाओं द्वारा लोकहित और नैतिकता के महत्व पर भी विशेष बल दिए जाने की आवश्यकता है। मानवीय संवेदनाओं व नैतिकता पर आधारित भारतीय जीवन मूल्यों पर विशेष बल देकर ही हम अपने विश्वविद्यालयों तथा पाश्चात्य विचारों पर आधारित विदेशी विश्वविद्यालयों व शिक्षण संस्थाओं के बीच अंतर कर सकेंगे। पैरा। मजबूत एवं आत्मनिर्भर भारत का निर्माण हमारी वैश्विक सोच के केंद्र में है। आत्मनिर्भरता के लिए स्थानीय संसाधनों, अनुभवों एवं ज्ञान का उपयोग किया जाना चाहिए। स्थानीय संसाधनों का उपयोग करते हुए रिसर्च तथा इनोवेशन के माध्यम से स्थानीय विकास को बल प्रदान करके आप सभी प्राध्यापक और विद्यार्थीगण अपनी शिक्षा को सही अर्थों में उपयोगी बना सकते हैं। हमें इस बात पर सदैव ध्यान देना है कि हमारी शिक्षा का लाभ हमारे व्यक्तिगत विकास के साथ साथ समाज और देश को भी मिले। विकास यात्रा में अपेक्षाकृत पीछे रह गए देशवासियों के प्रति संवेदनशीलता के साथ उनके उत्थान के लिए प्रयास करके आप सब बेहतर समाज के निर्माण में अपना योगदान दे सकेंगे। इस संदर्भ में शिक्षा की सार्थकता से जुड़ा राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का सारगर्भित कथन अत्यंत प्रासंगिक है।
बापू ने कहा था, यदि आपकी शिक्षा कुछ महत्व रखती है तो उसकी सुगंध चारों ओर फैलनी चाहिए। पैरा। गांधी जी ने सर्वोदय के लक्ष्य पर जोर दिया था। सर्वोदय अर्थात सबका उदय। सबका उदय का लक्ष्य तभी पूरा होगा जब अंतिम व्यक्ति का उदय होगा। उसके अनुसार सबसे दुर्बल और गरीब व्यक्ति के जीवन और नियति को सुधारने का उद्देश्य ही किसी भी कार्य के उचित होने की कसौटी है। आप सभी विद्यार्थियों को समाज के प्रत्येक सदस्य के लिए संवेदनशीलता और सम्मान का भाव रखना चाहिए तथा इस सम्मान व संवेदनशीलता के साथ दूसरों के कल्याण के लिए ठोस कार्य करना चाहिए। पैरा। हम स्वामी विवेकानंद की जयंती को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाते हैं। शिक्षा के विषय में स्वामी विवेकानंद ने कहा था, जो शिक्षा साधारण व्यक्ति को जीवन संग्राम में समर्थ नहीं बना सकती, जो मनुष्य में चरित्र बल, पर हित भावना तथा सिंह के समान साहस नहीं ला सकती, वह भी कोई शिक्षा है। जिस शिक्षा के द्वारा जीवन में अपने पैरों पर खड़ा हुआ जाता है, वही शिक्षा है। इसी सोच पर आधारित द्वारा हमारे युवा आत्मनिर्भर बनेंगे। ऐसे युवा ही आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करने में अपना योगदान देंगे। मैं चाहूँगा कि अन्य राज्यों से यहाँ शिक्षा प्राप्त करने के लिए आए विद्यार्थी गण गुजरात के लोगों द्वारा प्रदर्शित आत्मनिर्भरता, उद्यमशीलता और स्वरोजगार की संस्कृति को आत्मसात करें। अपने आसपास के वातावरण से सीखना भी शिक्षा का एक महत्वपूर्ण अंग है। आप सबकी शिक्षा क्लासरूम और पाठ्यक्रमों तक सीमित नहीं रहनी चाहिए। पैरा। आज से लगभग 25 वर्ष बाद सन दो में हमारा देश स्वाधीनता की शताब्दी मनाएगा। आप सभी विद्यार्थियों की पीढ़ी उस ऐतिहासिक अवसर की साक्षी बनेगी। मैं चाहूँगा कि आप सभी आज से ही यह संकल्प लेकर अपनी जीवन यात्रा में आगे बढ़ें कि सन दो तक हमारा देश विश्व के सर्वश्रेष्ठ राष्ट्र के रूप में प्रतिष्ठित हो। राष्ट्र निर्माण के इस संकल्प में मेरी शुभकामनाएं आप सबके साथ है। पैरा। आप सब जानते हैं कि सन 2009 में विश्वविद्यालय सहित 12 नए केंद्रीय विश्वविद्यालयों विभिन्न राज्यों में स्थापित किए गए और तीन राज्यों में पहले से स्थापित राज्य विश्वविद्यालयों को केंद्रीय विश्वविद्यालयों का दर्जा दिया गया। ऐसे विश्वविद्यालय हमारे देश की विविधता में एकता को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। अखिल भारतीय स्तर पर आयोजित परीक्षा द्वारा विद्यार्थियों के प्रवेश की व्यवस्था के आधार पर इस विश्वविद्यालय में भारत के लगभग 30 राज्यों के होनहार विद्यार्थी शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। मुझे बताया गया है कि यहाँ गुजरात के विद्यार्थियों की संख्या लगभग 15 प्रतिशत ही है, जबकि बिहार, उत्तर प्रदेश, ओडिशा, असम, पश्चिम बंगाल तथा तेलंगाना सहित अन्य राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों के विद्यार्थियों की संख्या लगभग पिचासी प्रतिशत है। इस प्रकार आपका यह परिसर एक मिनी इंडिया जैसा है तथा राष्ट्रीय एकता की हमारी भावना को शक्ति प्रदान कर रहा है। स्टॉप।
Thank you. इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। वीडियो को लाइक और डिसलाइक अवश्य करें। कोई सुझाव और प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में लिखें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट्स को शेयर करें।